Hello Dosto, आज हम करेंगे Englishclass12 की Flamingo Book की second poem an elementary school classroom in a slum. इस पोएम को लिखा है स्टीफन स्पेंडर ने और आज हम इस पोएम की line by line explanation समझेंगे। तो जल्दी से मेरी इस वीडियो को लाइक कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस पोएम में स्टीफन ने हमें स्लम एरियाज़ और वहाँ पर रहने वाले बच्चों के बारे में बताया है कि इन बच्चों की लाइफ में कितनी प्रॉब्लम्स हैं और उन्होंने हमें इन बच्चों की हेल्प करने के लिए भी कहा है। तो अब हम इस पोएम के फर्स्ट स्टैंजा का मीनिंग समझते हैं, जो है far far from gusty waves से लेकर in the tree room other than this तक। तो इस स्टैंजा की फर्स्ट टू लाइंस में पोइट हमें बताते हैं कि स्लम एरियाज़ में रहने वाले इन बच्चों के फेसेस में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है और इनके बाल बुरी तरह से बिखरे हुए हैं। इसके बाद पोइट हमें चार बच्चों के बारे में बताते हैं और सबसे पहले वो एक लंबी सी लड़की के बारे में बताते हैं जिसका हेड नीचे की तरफ झुका हुआ है क्योंकि वो लड़की बहुत ही दुखी है और डिप्रेशन में भी है। और इसके बाद पोइट एक पेपर सीमिंग बॉय के बारे में बताते हैं, यानी कि एक ऐसा लड़का जो एक कागज़ जितना पतला है और उसकी चूहे जैसी आंखें हैं। पोइट ने उस लड़के की आइज़ को चूहे की आइज़ से इसलिए कंपेयर किया है क्योंकि जिस तरह से चूहे की हंग्री आइज़ खाने की तलाश में इधर-उधर देखती रहती हैं, उसी तरह उस लड़के की आइज़ भी अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में है और इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स के अलावा और कुछ भी नहीं है, इसलिए ये लड़का हमेशा इधर-उधर देखता रहता है। इसके बाद हमें एक ऐसे लड़के के बारे में बताया गया है जिसकी ट्विस्टेड बोन्स हैं और उसे ये बीमारी उसके फादर से मिली है। और फिर पोइट हमें एक प्यारे से बच्चे के बारे में बताते हैं जिसका ध्यान कहीं और ही है। वो बच्चा स्क्वायरल्स के गेम के बारे में सोच रहा था जो कि बार-बार ट्री के अंदर बाहर आ जा रहे थे। तो अब हम इस पोएम के सेकंड स्टैंजा का मीनिंग समझते हैं, जो कि है उन सोर क्रीम वॉल्स से लेकर एंड स्टार्स ऑफ वर्ड्स तक। फर्स्ट स्टैंजा में हमने classroom के बच्चों के बारे में पढ़ा था और अब हम classroom के बारे में पढ़ेंगे। इस स्टैंजा में पोइट हमें बताते हैं कि उस classroom की दीवारें अब बहुत पुरानी हो गई हैं और अब उनका रंग भी ख़राब होने लगा था। उस classroom की वॉल्स पर डोनेशन में मिली हुई कुछ फ़ोटोज़ लगी हुई थी। उन वॉल्स पर शेक्सपियर की एक फ़ोटो लगी हुई थी जो एक पोइट है, और एक फ़ोटो सूरज के ढलने के समय की भी थी। और वहाँ पर जो तीसरी फ़ोटो थी वो सुंदर और आलीशान घरों की थी और वो घर बिल्कुल पूरी तरह से सिविलाइज्ड थे।
और जो फोर्थ इमेज थी वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल टायरोलीज वैली की थी, जहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स होते हैं। और जो लास्ट इमेज है वो है एक मैप की, जो कि ओपन एंडेड है। इट मीन्स उस मैप में दुनिया की हर जगह दिखाई गई है, लेकिन उस मैप में इन बच्चों के स्लम एरियाज़ को बिल्कुल भी नहीं लोकेट किया गया। इन बच्चों के लिए ये मैप इनकी दुनिया नहीं है। इनकी दुनिया तो ये विंडोज़ हैं जो कि इनकी सच्चाई दिखाती हैं कि इनकी लाइफ कितनी बुरी है। वहाँ पर पतली पतली गलियाँ हैं जो बादलों से ढकी हुई हैं। उनका घर नदियों, सुरंगों और अच्छी अच्छी जगहों से बहुत दूर है। तो अब हम इस पोएम के थर्ड स्टेंजा का मीनिंग समझते हैं। इस स्टेंजा में पोइट शेक्सपियर को शैतान कहता है, क्योंकि शेक्सपियर ओनली एंड ओनली अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में बताता था, और जैसे कि लव, हैप्पीनेस, किंग, रॉयल्टी और ये सब चीज़ें इन बच्चों की लाइफ से बहुत दूर है। और जब ये बच्चे इन सब चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो इन्हें बहुत दुख होता है कि ये चीज़ें इन सब के पास क्यों नहीं हैं। और इसी तरह ये जो मैप है ये भी सारी बड़ी-बड़ी और अच्छी-अच्छी जगहों को ही दिखाता है और स्लम एरियाज़ को नहीं दिखाता। इन्हीं रीजंस के कारण पोइट ने शेक्सपियर को विक्ड कहा है और ये सब चीज़ें इन बच्चों को चोरी करने के लिए उकसाती हैं। ये बच्चे कचरे में ही रहते हैं और इनके शरीर के बाहर तक हड्डियाँ दिखती हैं, मतलब ये बच्चे बहुत पतले हैं। इनके चश्मे स्टील के हैं और टूटे हुए हैं और इन चश्मों को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे दीवार पर कांच के टुकड़े लगे हों। पोइट बताते हैं कि इन बच्चों की पूरी लाइफ इन स्लम एरियाज़ में गुजरती है और ये जो मैप्स है ना, अब इनमें स्लम एरियाज़ का धब्बा लगा दो और ये शो कर दो कि स्लम नाम की भी कोई चीज़ होती है। अब इस पोएम के लास्ट स्टैंजा को देखते हैं और जानते हैं कि पोइट ने इन बच्चों को बचाने के लिए क्या-क्या बातें बताई हैं। तो पोइट कहते हैं कि जब तक यहाँ पर गवर्नर, इंस्पेक्टर और विजिटर आकर इन बच्चों की बुरी हालत को नहीं समझेंगे, तब तक ये बच्चे इन स्लम एरिया से नहीं बच सकते। इनकी इस कब्र जैसी दुनिया को ख़त्म करना होगा और इनके टाउन को तोड़ना होगा और हमें इन बच्चों को हरे भरे मैदानों में ले जाना होगा और इन्हें फ्रीडम देनी होगी।
पोइट कहते हैं इन बच्चों के लिए किताबों के पन्ने पलटो और इन्हें पढ़ाओ। और इस पोएम की लास्ट लाइन में बताया गया है कि इतिहास के पन्नों में उन लोगों का नाम होता है जो लोग सन की तरह ब्राइटर बातें करते हैं और दूसरों की लाइफ को ब्राइटर बनाते हैं, मतलब दूसरों की हेल्प करते हैं। हिस्ट्री सिर्फ ऐसे ही लोगों को याद करती है जो पॉजिटिव सोच रखते हैं। तो इसी के साथ ख़त्म होती है ये पोएम। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर देना। और कमेंट बॉक्स में हैशटैग फुल मार्क्स लिखना बिल्कुल मत भूलना, जिससे कि मुझे पता चल सके कि आपको ये वीडियोस अच्छी लग रही हैं।